दोस्तों आज हम इस सेटो बॉक्स को repair करेंगे। ये डी डी फ्री डिश का सेटो बॉक्स है और इस कंपनी का नाम आप देख सकते हैं। और यहाँ पर ये बिल्कुल डेड कंडीशन में है, कोई भी इसमें रिस्पॉन्स नहीं है। और यहाँ पर इसका वारंटी पूरा हो चुका है, अभी हम इसको repair करेंगे। आ, अगर ये वारंटी पर रहता तो इसको रिप्लेस किया जा सकता था, बट यहाँ पर वारंटी अब अवॉइड हो चुका है, काफ़ी टाइम हो चुका है, तो वारंटी सील अब हम इसमें ब्रोकन यानी कि ब्रेक कर देते हैं। अब यहाँ पर इसको खोलने के लिए हमें दो स्क्रू खोलने हैं और इसको हमने ओपन करना है। दो स्क्रू यहाँ पर आसानी से खुल जाएंगे। इन जो सेटअप बॉक्स हैं इनमें आ, आ, अलग टाइप का कार्ड और अलग टाइप की सप्लाई का इस्तेमाल होता है। अगर आप लोगों ने अभी तक इसको repair नहीं किया तो वीडियो देख लो, मैं आपको बता दूंगा। वैसे हमने दो तीन वीडियो पहले भी बना चुके हैं इस पर, जिसमें अलग अलग फॉल्ट पे हमने बात करी है और आपको डिटेल समझाई भी है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं प्लग आउट करता हूँ और यहाँ पर ये आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसका डिस्प्ले का पार्ट है, यानी कि एक ही में सब कुछ यहाँ पर दे दिया गया है। तो इससे समझने के लिए मैं इसको निकालता हूँ और आपको डिटेल्स यहाँ पर समझाता हूँ। और यहाँ पर पहले थोड़ा बहुत आपको मोटे मोटे तौर पे दिखा दूँ। ये जो बटन आप देख रहे हैं, ये बटन और डिस्प्ले तक का ये, ये सेक्शन अलग है और ये सप्लाई सेक्शन है इसका, जो मेन 220 वोल्ट से यहाँ पर अलग अलग सप्लाई बनती है। बस ये सप्लाई मेन पार्ट है और उसके बाद ये सेकेंडरी पार्ट है। ये कार्ड वाला सिस्टम है इसका। तो यहाँ पर कार्ड है और यहाँ पर ये सप्लाई है। अब यहाँ पर इसको हम ओपन करते हैं। तो ओपन करने के लिए हम इसको खोल लेते हैं और यहाँ पर एक स्क्रू मिल जाता है, यानी कि दो स्क्रू मिल जाते हैं, इसको हमने खोलना रहेगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना यार, आपके लिए हम इससे भी अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आते रहेंगे और कुछ नए आपको सिखाते रहेंगे। दोस्तों यहाँ पर आ, ये आसानी से खुल जाएगा। आ, यहाँ पर जब आपके आ, इस आ, सप्लाई में ऐसा कोई फॉल्ट आता सप्लाई का, तो इसमें आप अलग से एक सप्लाई भी लगा सकते हैं या एस टी आर मॉड्यूल लगा के इसको चालू कर सकते हैं। आ, वैसे मैंने वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देख लेना, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो जाता है। इस पार्ट को हमने ओपन करना रहेगा। लॉक सिस्टम यहाँ पर है, चलिए ये पार्ट अलग हो चुका है। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो ये इसकी सप्लाई है। अगर यहाँ पर आपको दिखाऊं तो मेरी तो यहाँ पर दो रजिस्टर पर नज़र पड़ चुकी है। ये देखिए आपको जूम करके दिखा दिया है, दो रजिस्टर जो कि यहाँ पर जली हुई है।
यहाँ पर इसकी वैल्यू पता नहीं क्या है और रजिस्टर क्यों जली है। आ, ये हमें आ, भाई फाइंड करना पड़ेगा। हो सकता है इसमें सप्लाई का फॉल्ट हो, है ना, सप्लाई का फॉल्ट हो। तो यहाँ पर चलिए सबसे पहले तो मैं इस आईसी को टेस्ट करता हूँ। इस आईसी के पास में यहाँ पर रजिस्टर जली हुई, तो आईसी में भी फॉल्ट हो सकता है। और एक बार फ्यूज रजिस्टर को भी एक बार चेक कर लेते हैं, फ्यूज जला तो नहीं है, वैसे हल्का सा बर्न सा लग रहा है, फिर भी हम चेक कर लेते हैं। अगर आईसी का फॉल्ट हुआ तो उसकी आईसी हम ढूंढेंगे। तो चलिए आईसी को टेस्ट करते हैं हम। यहाँ पर ये दोस्तों, यहाँ पर आईसी की दो पिन आपस में शॉर्ट बता रहा है, एक ये वाली पिन और एक सामने वाली पिन। पिन की संख्या आपको यहाँ पर गिनवा देता हूँ। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे one two three four five six seven eight, यानी कि फोर और फाइव नंबर की पिन जो है इसके आपस में शॉर्ट दिखा रहा है। ये देखिए फुल्ली शॉर्ट है। तो इसका मतलब यहाँ पर ये रजिस्टर इसीलिए यहाँ पर बर्न हुआ है, प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर लगी हुई है, तो ये बर्न हुई है। और साथ में यहाँ पर मुझे लगता है कि फ्यूज रजिस्टर भी डेफिनेटली यहाँ पर गई होगी। बिल्कुल फ्यूज रजिस्टर भी यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो फ्यूज रजिस्टर मीन्स यहाँ पर जो फ्यूज लगा हुआ है, यहाँ पर एक रजिस्टर यहाँ पर लगा दिया गया फ्यूज के तौर पे, जो कि 10 से 40 ओम्स तक का हो सकता है। तो यहाँ पर ये फ्यूज भी हमारा ओपन हो चुका है। तो इसका मतलब ये है कि हमारी आईसी में फॉल्ट है। तो आईसी यहाँ पर निकालने के बाद हमें दूसरी आईसी लगानी है। चलिए आईसी का नंबर आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। और एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहूँगा, ये कार्ड की कंडीशन क्या है ये भी आपको दिखा देता हूँ। भाई कार्ड किस कंडीशन में है, यानी कि कार्ड सही है या ख़राब है, ये भी हम चेक कर लेंगे। अगर कार्ड बिल्कुल सही रहेगा तो मैं यहाँ पर एक एक बार इसको तीन वोल्ट देके देखूंगा। अगर कार्ड सही रहेगा तो यहाँ पर ये बिल्कुल चलने लगेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, पहले कार्ड वगैरह के चेक कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर आईसी का नंबर वगैरह चेक चेक करके हम इसको सर्च करेंगे। कार्ड को चेक करने के लिए आपको 3.3 वोल्ट इस कैपेसिटर पे देना है। ये कैपेसिटर है, ये नेगेटिव है कैपेसिटर का और इस तरफ पॉजिटिव है। इसकी जो दो पिन आपको दिख रही है ना यहाँ पर, तो इस कैपेसिटर पे आपको 3.3 वोल्ट देना है। अगर आप 3.3 वोल्ट देते हैं, अगर ये ऑन हो जाता है तो आपका कार्ड बिल्कुल सही कंडीशन में है। तो यहाँ पर 3.3 वोल्ट इसमें सेट है और यहाँ पर मैं आपको टच करके दिखाता हूँ। वेट करते हैं। अगर आप सामने देखें, एक सेकेंड, ये देखिए हिल जा रहा बार बार। ये देखिए ऑन हो चुका है फाइनली। तो यहाँ पर हमारा कार्ड जो है बिल्कुल सही कंडीशन कंडीशन में है, ठीक है। तो 53 यहाँ पर चैनल नंबर लगा हुआ है, तो कंफर्म हो गया कि हमारा कार्ड बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर सप्लाई का यहाँ पर प्रॉब्लम है, तो सप्लाई के लिए हमें यहाँ पर इस आईसी को यहाँ पर लगाना पड़ेगा और इस आईसी को लगाने के बाद हम यहाँ पर देखेंगे हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए आपको मैं एक चीज़ और दिखा देता हूँ, यहाँ पर जो रजिस्टर जले हुए हैं उनका भी आपको नंबर दिखा देता हूँ। दूसरी सप्लाई पे एक ऐसा ही हमारे पास सप्लाई पड़ा हुआ है। ये देखिए इसमें जो आईसी लगती है उसके नंबर आपको दिखा देता हूँ। दो अलग अलग आईसी आपके पास हैं तो डालिएगा। एक तो आपको इस नंबर की आईसी यहाँ पर मिले तो डाल दीजिएगा। देखिए इस सप्लाई में लगती है Y S two three five four A, Y S two three five four A number की आईसी इसमें लगती है। आपको मैं जूम करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर नंबर नोट कर सकते हैं। ये रहा इसका आईसी का नंबर, ठीक है। एक तो ये आईसी इसमें लगेगी और दूसरी इसमें लगेगी किस नंबर की आईसी जो कि इस सप्लाई पे लगी हुई, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिएगा जे ए डी दस बारह इस नंबर की इसमें आईसी लगेगी। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बिल्कुल क्लियर मैं इसको कर देता हूँ। ये देखिएगा तो यहाँ पर ये दो नंबरों की आईसियाँ इस सप्लाई पे लगती हैं। अब बात रही जो रजिस्टर यहाँ पर जले हुए हैं उनकी वैल्यू क्या है, तो जो रजिस्टर यहाँ पर जले हुए हैं उनकी वैल्यू हम दूसरी सप्लाई में आपको दिखाते हैं। यहाँ पर टू are यानी कि दोनों दो ओम्स की रजिस्टर हैं। यहाँ पर दो ओम्स की आपको रजिस्टर लगानी है। यहाँ पर देखिए दो आर लगी हुई, तो यहाँ पर दो ओम्स की आपको रजिस्टर लगानी है। मैं इस सप्लाई में आपको चेक करके दिखा देता हूँ रजिस्टर की वैल्यू। देखिए ये देखिए दो ओम्स की रजिस्टर यहाँ पर लगी हुई है, दोनों दो ओम्स की रजिस्टर है। तो यहाँ पर रजिस्टर भी आपको इजीली मिल जाएंगी। तो यहाँ पर दो ओम्स की रजिस्टर लगानी है और वो ऐसी बदल देनी है और साथ में यहाँ पर टेन ओम्स का एक फ्यूज रजिस्टर आपने लगा लेना है। ये बिल्कुल चल पड़ेगा, डेफिनेटली हंड्रेड में से वन परसेंट चल पड़ेगा। फिलहाल मेरे पास यहाँ पर भाई आईसी नहीं है और यहाँ पर जो सप्लाई ये है ना, ये भी खराब कंडीशन में है। आईसी ना होने की वजह से हम इसको नहीं बना पाए। इसमें हमने शॉर्टकट तरीका अपनाया था, वही वाला कि हमने कहाँ पर कितने वोल्ट देना। अगर इसको हमने जिंदा करना है या तो हम इसमें एस टी आर मॉड्यूल लगा सकते हैं जो कि अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, और लगाते कैसे हैं उसका वीडियो भी वैसे मैंने बना दिया है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और इसका सेकंड पार्ट जो आईसी में लेके आऊँगा, फिलहाल सर्च कर रहा हूँ कहीं मिल जाती है तो उसका सेकंड पार्ट जल्दी ही आ जाएगा। अगर आपके पास सामान अवेलेबल है तो आपको रजिस्टर की वैल्यू और आईसी का नंबर मैंने बता दिया है, ठीक है। दो रजिस्टर की वैल्यू बता दी है और आईसी का नंबर। और यहाँ पर देखिए इसमें जो है अलग आईसी लगी हुई है, इसमें अलग आईसी लगी हुई है। दोनों में से कोई भी आईसी अगर आपको मिल जाए नंबरों की तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों आईसी काम करेंगी। अब बात करते हैं यहाँ पर अगर आईसी ना मिले तो, आईसी ना मिले तो या तो आप एस टी आर मॉड्यूल डाल दो या फिर आप बड़ी वाली सप्लाई इसमें लगा सकते हो। बड़ी वाली सप्लाई से मेरा मतलब है इस टाइप की सप्लाई आप इसमें लगा सकते हो। अगर इस टाइप की आप नहीं लगाना चाहे तो डीसी वाली सप्लाई लगा सकते हो, जिसमें आपको तीन वोल्ट, इसमें भी आपको तीन वोल्ट, पाँच वोल्ट और बारह वोल्ट, बाईस वोल्ट मिलता है। ये वाली आप इसमें लगा सकते हो, लेकिन लगानी कहाँ पर है वो मैं आपको बता देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं इसको ले रहा हूँ क्योंकि सेम ही है। तो यहाँ पर मैंने लिखा भी है, देखिए यहाँ पर सभी पॉइंट्स आप देख लीजिए, one two three four five six, या फिर आप इसको हटा दीजिए, यहाँ से गिनिएगा, चलिए यहाँ से गिनिए, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, फाइव इसमें पिन है। फर्स्ट वाली पिन पे आपको थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट देनी है, दूसरी पिन पे ग्राउंड देनी है, इस पे आपको बारह वोल्ट देनी है, इस पे आपको ग्राउंड देना है, इस पे आपको चौबीस वोल्ट देना है। यानी कि ये वाली सप्लाई में से आपको जो जो वोल्ट जहां जहां पर मैंने आपको बताया है, जहां जहां पर मेंशन किया हुआ है, उस वाली वायर को वहां पर आपने सोल्डरिंग कर लेना है। बस एक काम आप उससे पहले कर लें, इसमें जो ट्रांसफार्मर लगा है उसे आप जरूर निकाल लें। जब आप ये ट्रांसफार्मर निकालते हैं तब जाके ये काम करेगा। ट्रांसफार्मर नहीं निकालते हैं तो ये ट्रांसफार्मर क्या होता है ना, सारी पिनें आपस में शॉर्ट बताएगा। तो ट्रांसफार्मर निकालने के बाद इस सप्लाई को जब आप लगा रहे हैं तो इसमें से थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की जो वायर है इधर पे सोल्डरिंग कर लें, उसके बाद ग्राउंड की सोल्डरिंग करें, बारह वोल्ट की सोल्डरिंग करें, ग्राउंड की करें और चौबीस वोल्ट की सोल्डरिंग करें। इसके बाद आपका ये प्रॉपरली चल पड़ेगा, हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट चलेगा। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपका ये काम नहीं करे तो, और काम नहीं करेगा तो इसका मतलब है कि आपका ये जो कार्ड है उसमें प्रॉब्लम है। सबसे पहले आप सप्लाई में अगर प्रॉब्लम आती है उसके बाद कार्ड चेक कर लें, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट इसे देकर किसी भी सोर्स से आप दीजिए, या फिर आप एक लिथियम सेल जो थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का होता है उससे भी आप उसको वोल्टेज देके कार्ड चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करते हैं मैंने आपको बता दिया। ये बड़े वाले कैपेसिटर पे आपको थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट देना है, ठीक है। तो बहुत जल्द मैं इसका सेकंड पार्ट ले आऊंगा जिसमें आईसी वगैरह मैं सर्च कर रहा हूँ, नहीं भी हो पाती है तो आपको सॉल्यूशन मैंने बता दिया है और सभी कंपोनेंट्स की वैल्यू आपको मैंने बता दी है। भाई वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर लेना और जल्द ही सेकंड पार्ट का वेट कर लेना ताकि आपको सेकंड पार्ट में डिटेल से मैं पूरा फिट करके बता सकूँ। और यहाँ पर एक चीज़ और भाई आ, मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान दें, ये ट्रैक यहाँ पर इस तरीके से अगर आपका उसमें जला हुआ है कोई भी ट्रैक हो तो उसको ट्रैक को पूरा कर लें एक जंपर लगाकर। काफ़ी बार ट्रैक वगैरह जले हुए हो सकते हैं तो आप उसमें ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर शॉर्टिंग की वजह से ट्रैक जला हुआ है तो उसको पूरा ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो भाई सेकेंड पार्ट का वेट कीजिए। अगर आपका इस वीडियो को देख के सॉल्यूशन हो जाता है तो कमेंट भी आप करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर, पर ख्याल रखिए।